लावा ने अभी अपने मुबाइल एक लाउंच किया था लावा जैट 61 प्रो जूकि काफी ठीक मुबाइल नहीं लगा मुझे उसके अंदर आपको प्रोचेस्टर इतना अच्छा नहीं मिलता था डिस्प्ले में आपको बैजल वगरा देखने के लिए मिल रहे थे और डिस् पर बैठता है और किस चीज को और किस मुबाइल को एक competition देने वाला है और कहां पर इसे लावा ने फिर से कम्या कर दी हैं सभी बातों के बारे में बात करेंगे मेरा नाम एमकेशिंग आप देख रहे है अगर आपको टेक वीडियो में इंट्रेस्ट है चाले को सब्स्क्र इसे डिस्प्ले मिल रही है बट यहां पर इस बार आपको बैजल्स नहीं है बड़े बड़े आपको और आम से उपर के तरफ ए वाटर ड्रॉफ नोस देखने के लिए मिल जाती है और नीचे की तरफ चीन हाला के मिलती है बट लगभग इस प्राइस में यतने मुबाइल आ रहे हैं सब में आपको ऐसी ही चीन देखने के लिए मिलती है फिंगर पिंट सेंसर यहां पर आपको एड कर दिया गया है और डिस्प्ले जाइर चीवाद थोड़ी हो गई है तो प्राइस तो बढ़ नहीं थी पर यहां पर बैटरी पर चोड़ी चेंज की गई है उन्ता किये जाते हैं तो बहुत ज़्यादा आगे हो गया बहुत जधा हाई फैज़ी के फैपिके प्रसेट करने वाला है और वियाल देखने के लिए मिल सकता है तेरे प्लस दो मेकापिसल का बैक कैमरा देखने के लिए मिलता है और साथ में आपको तेरे मेकापिसल के सैल्फी मिल जाती जो कि बहुत अच्छी बात है और यहां पर आपके बैंटरी परफॉर्मेस भी कापी ज्यादा नहीं मिलेगी आपको क्योंकि प्रसेसर आपका 28 ननो का हड्स है और बाके चार कोर्स की जो है 1.2 GHz है जो जीप्यू वह भी काफी ठीक था अगर आएमजी का पावर विया जी एट थे टू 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 देखने के लिए मिलता है जो की पी टू टू वाल जो जो जीप्यू है उसके आसपा से बैठता है अले कुछ ब्रैंड्स हैं वो भी आपका P22 पे आता है और बहुत सारे मोबाइल्स हैं वह एक पी टू टू में मिलते हैं तो यह पास हैं कि थोड़ा सा चिपका के यहां पर अगर यह मीडिया टेक का ही प्रसेशर देगे देते जो 12 नैनोमीटर पर फैबरीकेट होता दैन यह काफी ठीक हो सकता था औ यहां पर उन्हें वो नहीं किया यह उन्हें पर्फर्फर्मेंस के मामलें बहुत भी बुरा काम किया है और यूनिसोग का आपको अठाइस निमिटर का प्रोसेसर लागर के दिया है अभी क्या चल ले इंडिया में इंडिया के इंदार नौन चायनिज सेंटिमेंट आ चुका है और लावा और सैंसंग जैसे कमपनिय पास बहुत अच्छा मोका है कि यह इस समय क्रोक कर सकते हैं और ये टाइम टो टाइम बहुत ही बेकार प्रोडक्ट आपको लांच करके देते हैं इस प्राइस रेंज में तो इसमें अब हम कर भी कर सकते हैं लोगों को इसलिए मजबूर हो करके रेडमी और रियल मी जैसे मुबाइल की तरफ जाना पड़ता है क्योंकि वहाँ पर इसी प्रैस में आपको अच्छे स्पेसिफिकेशन्स मिल सकती हैं अब हर इनसान तो ऐसा होता नहीं है कि आपको सैमसिंग वगार के मुबाइल खड़े दे ले लिए तुरह अच्छी स्पेक्स ना दे बाकि आप कोई इनसान होते हैं जो तो हजार तीना रुपए एक्स्ट्रा पे कर सकते हैं सेम चीज के लिए दोनों कंपनियों को ये बात ध्यान रखने की ज़रूरत है इन्हें जो और इन्हें जो और चाइनिज कंपनी मार्गेट में से मैं दे रही हैं अच्छा प्रोडक्ट आपको दें ये काफी ठीक हो सकता है बागे 3.5 mm जैक आपको देखने के लिए आपर मिल जाता है और भी इतना कुछ खास है नहीं प्लास्टिक बिल्डी है प्लास्टिक की बोड़ करना पसंद नहीं करते हैं आप अपने फोन पर नहीं करते हैं तेन आप अराम से इस फोन को पाय कर सकते हैं यहां पर आपको एक option काफी अच्छा मिल जाता है फिंगरपिंट सेंसर मिल जाता है अंडर 8000 रुपीज तो उम्मीद दोस्तों आपको ये वीडियो काफी कि लिए बाइबा टेक केर जाहें